क्रूज ड्रग पार्टी केस में आरोपी आर्यन खान अभी सलाखों के पीछे ही रहेंगे। उनकी जमानत अर्जी एक बार फिर खारिज हो गई है। मुंबई की स्पेशल एनडीपीएस कोर्ट ने आर्यन, अरबाज मर्चेंट और मुनमुन धमीचा को बेल देने से इनकार कर दिया है। पहले कोर्ट ने ऑपरेटिव ऑर्डर ही जारी हुआ। आर्यन खान के वकील अमित देसाई और शाहरुख खान के मैनेजर पूजा ददलानी बेल एप्लीकेशन के लिए हाई कोर्ट पहुंचे थे। मुनमुन धमीचा के वकील अली काशिफ खान भी हाई कोर्ट पहुंचे, लेकिन देरी हो जाने की वजह से किसी की भी याचिका दाखिल नहीं हो पाई। क्रूज ड्रग पार्टी केस में 3 अक्टूबर को गिरफ्तार किए गए आर्यन 8 अक्टूबर से मुंबई की आर्थर रोड जेल में बंद है। जेल में आर्यन को कैदी नंबर 956 का बैच मिला है। आर्यन की 14 दिन की न्यायिक हिरासत भी 21 अक्टूबर को खत्म हो रही है। आर्यन की जमानत का विरोध करते हुए एएसजी अनिल सिंह ने कहा था कि रिकॉर्ड और सबूतों से पता चलता है कि आर्यन पिछले कुछ वर्ष से ड्रग का नियमित सेवन कर रहे हैं। एएसजी ने कहा कि आर्यन काफी प्रभावशाली है और जमानत पर रिहा होने पर सबूतों के साथ छेड़छाड़ या उनके देश से भागने की आशंका है। सिंह ने कहा कि ठोस सबूत के आधार पर आर्यन और उनके दोस्त अरबाज की गिरफ्तारी हुई है। वहीं एनसीबी के हाथ की कुछ चैट भी लगी है, जिसमें एक उभरती हुई एक्ट्रेस संग ड्रग को लेकर आर्यन ने चर्चा की है। 14 अक्टूबर को सुनवाई के दौरान एनसीबी ने इस चैट को सबूत के रूप में अदालत के सामने पेश किया था। आर्यन की वकील अमित देसाई ने आर्यन के कबूलनामे को भी जबरदस्ती लिया गया बयान बताया है। वहीं देसाई ने कहा कि एनसीबी कह रही है कि आर्यन ने कबूल किया है कि वे अरबाज के साथ चरस लेने वाले थे, लेकिन अदालत यह भी जानती है कि चीजों को कैसे स्वीकार कराया जाता है।